आज हम मौजूद हैं कौन सा नहीं नाम पूरा भूल जाती हूँ।
अटेरना
कंवल सिंह चौहान।
कंवर सिंह चौहान।
Kanwal Kanwal
कंवल ले।
कंवल ठीक है।
K N W L.
आज हम मौजूद हैं कंवल सिंह चौहान जी के साथ जो कि एक मेज़ उत्पादक हैं और वो अटेरना गांव में के सरपंच भी हैं। तो इनसे बात करते हैं कि इन्होंने इस गांव की तस्वीर को कैसे बदला सिर्फ और सिर्फ बेबी कॉर्न को उगाकर। सर सबसे पहले बताएं कि ये जो आइडिया आप इतने साल से कर रहे हैं आप कितने किसानों को फ़ायदा पहुंच पहुंच पाया अब तक?
मैं कंवल सिंह चौहान गांव अटेरना से किसान हूँ। 1978 से खेती कर रहा हूँ। उन्नीस सौ अट्ठानवे में मुझे पता चला कि बेबी कॉर्न की कोई खेती होती है और उससे मैं ज़्यादा लाभ कमा सकता हूँ, इसलिए मैंने उन्नीस सौ अट्ठानवे में बेबी कॉर्न की खेती शुरू की। और इससे के पीछे कारण ये रहा कि हमारे पास एक वैज्ञानिक आए थे जो कहते थे कि मैं बेबी कॉर्न का बीज बनाता हूँ और इससे ज़्यादा आमदनी होगी। मैंने उनसे प्रेरणा लेकर बेबी कॉर्न की खेती शुरू की और इससे मुझे गेहूँ और धान से ज़्यादा आमदनी हुई।
जी।
और पहले मैंने अकेले ने खेती शुरू की, मेरे बाद में मेरे पड़ोस के किसानों ने और फिर पूरे गांव ने खेती शुरू कर दी। फिर बेचने की समस्या आई तो हमने आज़ादपुर मंडी में खुम्बी की दुकान पे बेबी कॉर्न रखना शुरू करके बेचना शुरू किया और एक मार्केट डेवलप कर दी आज़ादपुर मंडी में। इसके बाद भी कोई जब परेशानी आई बेचने में तो हमने लॉरेंस रोड जाकर एक प्रोसेस इंडस्ट्री में बेबी कॉर्न को बेचना शुरू किया। कई बार फिर भी हम बेच नहीं पाए तो हमने एक अपनी प्रोसेस इंडस्ट्री लगाने की सोची और 2009 में हमने बेबी कॉर्न के प्रोसेस करने की पहली इंडस्ट्री लगाई और 2012 में दूसरी, 2015 में तीसरी और 2016 में चौथी यूनिट लगाई। और हमारे पास अब चार फूड प्रोसेसिंग यूनिट है जिसमें baby corn, sweet corn, mushroom और टमाटर का हम प्रोसेसिंग करते हैं। और हमने अपने किसानों को मिनिमम गारंटी प्राइस दिया हुआ है। जैसे बेबी कॉर्न का मिनिमम गारंटी प्राइस हमारा पचास रुपये किलो है, मशरूम का भी पचास रुपये किलो है और स्वीट कॉर्न का सात रुपये किलो और टमाटर का पाँच रुपये किलो। तो हम किसानों से मिनिमम इस रेट पर ये चारों फसलें खरीदते हैं और इनको प्रोसेस करते हैं कि हम देश की मार्केट में भेजते हैं। और इसके अलावा बेबी कॉर्न हम किसानों से खरीद कर अपने पैक हाउस में पैक करके एक कंपनी के द्वारा यूके भी भेजते हैं।
जी।
इससे किसानों को ज़्यादा आमदनी हुई गेहूं और धान की अपेक्षा। इसमें पाँच हज़ार किसान हमारे साथ जुड़ गए और चार सौ लोग हमारे यहाँ डायरेक्ट काम करते हैं इन फर्मों में। और इसके अलावा हमारे साथ ट्रांसपोर्टर, मजदूर, किसान, कुल मिलाकर पाँच हज़ार किसानों की जो आमदनी बढ़ी है। सरकार ने यह जानकर हमें 16 मार्च 2019 को पद्मश्री अवार्ड भारत के महामहिम राष्ट्रपति जी ने हमें प्रदान किया है।
जी सर, ये बताएं मुझे कंवल जी कि अब इस गांव में कितनी आबादी है और इस फसल के बाद क्या कुछ जैसे आत्मनिर्भर भारत का जो सपना है प्रधानमंत्री जी का, क्या वो उसके उसके पथ पे चलने के लिए कुछ किस तरह से ये आपका ये जो ये जो मुहिम है वो आगे बढ़ रहा है?
किसान जो खेती कर रहे हैं, अब हमें लगता है किसान, हम अखबारों में पढ़ते हैं कि किसान आत्महत्या की ओर जा रहे हैं। इसका कारण यह है कि 1980 से पहले किसान आत्मनिर्भर था, क्योंकि वो खुद बीज बनाता था, खुद अपने खाद बनाता था और खुद के घर में डीजल की जरूरत नहीं थी, बैल पैदा होते थे और बछड़ों से, बैलों से खेती करता था। तो एक पहले किसान आत्मनिर्भर था। अब किसान को एक बाजार के साथ जोड़ दिया गया है और बाजार से सारा किसान सब चीज़ें खरीदता है और जब कुल लगाकर हिसाब लगाता था तो किसान घाटे में जाता था और किसान पे कर्ज के बोझ में किसान दब जाता था और आत्महत्या की तरफ जाता था। तो बेबी कॉर्न की यहाँ अटेरना गांव में छः हज़ार की आबादी है। यहाँ सभी किसान परिवार है और कुछ मजदूर परिवार भी है, सब बेबी कॉर्न की खेती करते हैं और यहाँ किसान और मजदूर सबको रोजगार मिला हुआ है। और यहाँ किसान जो है संतुष्ट है एक तरह से, क्योंकि उनको एक आमदनी मिली हुई है, निश्चित आमदनी मिल जाती है। ज़्यादा ये खेती बाड़ी है, खेती बाड़ी में कोई धन के भंडार तो भर नहीं सकता, लूट तो कोई है नहीं, परंतु दाल रोटी किसानों की यहाँ सब अच्छी चल रही है और यहाँ कोई किसान आत्महत्या की तरफ नहीं जाता और कर्जवान नहीं है।
ट्रेनिंग भी देते हैं आप लोगों को?
हमारे यहाँ दे, पूरे देश विदेश से आकर लोग आते हैं, हमारा काम देखते हैं और ये ट्रेनिंग का पार्टी है कि पूरा, और जहाँ भी पूसा में या आसपास के संस्थानों में ट्रेनिंग होती है तो वहाँ के लोग सभी जो ट्रेनिंग वाले लोग हैं वे एक दिन के लिए यहाँ विजिट करते हैं।
विजिट करते हैं। ट्रेनिंग अब तक कितने लोगों को ट्रेनिंग दी है?
यहाँ लगभग दस हज़ार लोग तो अब तक आ चुके होंगे।
अच्छा, ये इन ट्रेनिंग जो जितने लोगों को दिया, क्या उन्होंने अपने गांव में कुछ शुरू किया ऐसा?
ऐसी तरह से यहाँ से जैसे पहले मैंने बताया आपको कि मैंने अकेले ने खेती शुरू की, फिर मेरे पड़ोस के किसानों ने, फिर पास के गांव में, फिर पूरे हरियाणा में फैल गई। अब तो सारे दूसरे प्रांतों में भी फैल गई। यहाँ यहाँ से सीख कर यहाँ तक इतना भी हुआ कि फील्ड फ्रेश ने भी यहीं से ट्रेनिंग ली है, जिस कंपनी जो एक्सपोर्ट करती है बेबी कॉर्न की सबसे ज़्यादा है, उनके लोग, रिलायंस के लोग सब यहाँ से सीख के गए हैं कि बेबी कॉर्न की खेती कैसे होती है, इसकी पैकिंग कैसे होगी, इसको बाजार में हम कैसे भेजें। ज़्यादातर लोग यहीं से सीख के गए हैं।
सर, चुनौतियाँ क्या हैं? क्या कुछ लग रहा है कि गवर्नमेंट को और क्या कुछ करना चाहिए इस इंडस्ट्री के लिए?
चुनौतियाँ सबसे बड़ी ये है कि हम एक किसान हैं और यहाँ जब हम किसानों से जो माल खरीदते हैं और किसानों को अदायगी करने की ज़रूरत होती है, या हमारे खर्चे भी, जैसे कोरोना काल में क्या हुआ कि हमारे पास पैसा भी नहीं था और जब हम बेबी कॉर्न को डब्बे में भरनी तो वो डब्बा की कंपनियां बंद थी और उधार कोई कंपनी डब्बा देती नहीं थी और हमारे पास सीसी लिमिट भी इतनी बड़ी नहीं थी कि हम उसका प्रयोग कर सकें। सबसे बड़ी चुनौती यह है कि हमारी प्रोसेस इंडस्ट्री को एक सीसी यूनिट जो कुछ पैसा सरकार को देना चाहिए इसके प्रयोग के लिए, ताकि किसानों का माल हम बेच के किसानों समय पर पेमेंट कर सके और इस माल को आगे बेच सके।
मतलब इस कोरोना काल में ये थोड़ा थोड़ा सा दिक्कत हुई है सभी के साथ।
इस कोरोना काल में दिक्कत है किसानों को भी आई है, हमें भी आई है, क्योंकि सरकार ने वैसे तो अलाउड कर दिया था हमारी इंडस्ट्री को चलना, पर लेबर का आना जाना ये थोड़ा सा बंद हो गया था और साथ में जो है माल का आना जो इस डब्बे में हम कैन करते हैं तो वो भी बंद हो गया था, तो थोड़ी दिक्कत आई। अच्छा, अच्छी बात यह रही कि हमारे पास छोटे छोटे कुछ कोल्ड स्टोर थे, हमने उसमें रख लिया और आहिस्ता आहिस्ता हम उसको कैनिंग करते रहे और किसानों को एक का माल बिक गया, किसानों का माल खरीदने में हम कामयाब रहे।
बिल्कुल।